नमस्कार तेरा दुख बड़ा है मेरा बिल्कुल आज अपन बात करेंगे कि किसी भी इंसान का दुख अगर आप देखते हो ना तो आपको उनको क्या लगता है अरे इसका तो कुछ भी नहीं है मेरा दुख कितना बड़ा है हर इंसान आजकल यहीं करता है कि तेरा दुख बड़ा नहीं है मेरा दुख बड़ा है कोई इंसान अधिकतर क्या होता है कोई इंसान किसी के पास में आता है दुख शेयर करने के लिए आता है उनका मन हलका करने के लिए आता है किसी के पास में और जब वो बात करते हैं जार म कि मेरे परिवार में हो गया मेरे ओ दुख चल रहा है यह क्चा रहा है वह दो मिंठ भी बात कॉम की बाता रहा हूं तो कि में पता रहा हूँ आख उम्हें directors का तो कुंछ भी नहीं यहार मेरे तो मेरी पुत्र का दूख है मुझे मेरी बिटी का दुख है मुझे मेरे व्यापार का दुख के हर तरह का दुख उस सामने वालों को बताने लग जाएगा Why? Why are you doing like this? आप इसा क्यों करते हो? सामने वाला बेचरा आपके पास आया है आपको पास दुख शेयर करने आया है कि यार मेरे ऐसे सामने वाला हमन हलका करने आता है सामने वाला लेकिन आप क्या करते हैं आप उसे अपना दुख बता देते हैं वबेचारा दुख पेले ही दुखी होता है और आपका दुख सोच के और सांत हो जाता है अरे इनका दुख इसा कभी न करें लाइफ में एक बात हमेंसा ध्यान लगना, कोई इनसान अगर आपके पास आता है दुख शेयर करने के लिए, मैं 90% लोगों के बात कर बता रहा हूँ, कोई इनसान दुख शेयर करने आता है, अधिकतर क्या करते है, अधीक तरा अपना दुख और उसको बता देते हैं कि वह दतानी की कौसिस करते हैं कि तेरा दुख कुछ भी नहीं है मेरा दुख बहुत बढ़ा एसे ना करें सामने वाला आपके पास आया है दुख शेयर करने जिए कुछ आपको समझ कर आया है तो उसको अपना दुख न बताएं, उसे हिम्मत बताएं, उसे एक सकरात्मा सोच दें, उसे डंडस बताएं, उसे हिम्मत दें और उसे इंकरेज करें कि कैसे उस दुख से बाहर ठेकलें, उसे हमेसा पोजिटिव सोच रखने के लिए बोलें, उसे यह नहीं कि वो दुख ले मसा ऐसा नहीं करें कि तेरा दुख बढ़ा या मेरा दुख ऐसा कभी न करें सामने वाला आपके पास दुख शेयर करने आया है तो उसे हिम्मत के साथ में उसे खड़ा करने की कोशिश करें आप उसे कुछ देने सके तो आप उसके साथ में हिम्मत तो बंदा है और अगर उसे कुछ दे सके तो ये तो और बहुत बड़ी आपकी उपलुप्दी होगी इसलिए लाइट में हमें सा ध्यान रखना हर इनसाम के जीएं में दुक आता है किसके जीएं में दुक नहीं आता है लेकिन दुख के समय किसी इंसान के साथ में अगर आप खड़े रहते हो अगर आप उसके साथ खड़े भी नहीं रहे और अगर आप उसको positive सोच देते हो आप उसे encourage करते हो आप उसे हिम्मत के साथ में खड़े रहने की प्रेणा देते हो तो वो भी आप के लिए सबसे बड़ी बात होगा इसलिए जीवन में एक बात बस्तियान रहता है कोई भी इंसान आपके पास आए दुख लेकर तो उसे अपना दुख मत सुनाना उसे हिम्मत के साथ में कहना के वापिस उट खड़ा होगा आज समय बुरा है तो कल समय अच्छा है उसको हमेसा आप encourage करना उसको हमेसा आगे बढ़ाना और उसे उसके दुख में साथ देना